So before I start this video, एक सवाल है मेरा आप सबके लिए। आप यहां पर देखिए दो लाइंस हैं, बस एक छोटे से सवाल का जवाब दीजिए कि कौन सी लाइन आपको बड़ी लग रही है। आप कहेंगे सर ये पूछने की बात है, ऑब्वियसली नीचे वाली बड़ी है। बड़ी है आपके दिमाग ने बोला, अभी भी बड़ी लग रही है ना, but I will just prove this because मैंने आप लोगों की लाइंस इसीलिए ड्रॉ करी थी कि मैं आपको दिखा पाऊं कि ये जो लाइंस हैं ये एग्जैक्टली सेम है। मैं आपको दिखाता हूं, इनकी लेंथ बिल्कुल सेम है, ये देखिए, तो इनकी लेंथ बिल्कुल सेम थी, बट आपको ऐसा क्यों लगा कि नीचे वाली लाइन बड़ी है? आज आप Human Psychology सीखने वाले हैं एंड ये Human Psychology आपकी लाइफ में भी काम आएगी और share market में भी काम आएगी और आपको पता लगेगा लोग गलतियां क्यों करते हैं। तो इस फिनोमिनन को बोलते हैं mental heuristics. अब ये जो mental heuristics है ये आपके लिए ज्यादातर टाइम ठीक नहीं होता, because इसका मतलब ये है कि आपका माइंड इंफॉर्मेशन प्रोसेस करने के लिए ज्यादा टाइम नहीं लगाना चाहता। वो एक बार में देखता है, तुरंत जज करता है। जैसे ही मैंने बोला कि कौन सी लाइन बड़ी है, आपके माइंड ने यहाँ पे कोई भी ऐसे लाइंस ड्रॉ नहीं करी कि आपको लगे कि वो बराबर भी हो सकती है। बस एक बार में जजमेंट पास कर दिया ऊपर ऊपर से देख के कि जो नीचे वाली लाइन है वही बड़ी है। नाउ ये लोग share market में कैसे अपने लिए एडवर्सली यूज करते हैं वो मैं आपको बताता हूं। जब हमारा माइंड इंफॉर्मेशन प्रोसेस नहीं करना चाहता, लोग ना फाइनेंशियल्स देखते कंपनी के, वो बैलेंस शीट नहीं देखते, उसकी पास्ट परफॉर्मेंस को जज नहीं करते, सिर्फ देखा ये स्टॉक अच्छा लग रहा है, सिर्फ एक बार में जज किया और गलत स्टॉक्स को हम पिक कर लेते हैं और फिर क्या होता है, फिर हमारे लॉस होते हैं। हम टेक्निकल एनालिसिस के लिए टाइम नहीं निकालते क्योंकि उसमें माइंड को इंफॉर्मेशन को प्रोसेस करना पड़ेगा, वो टायरिंग प्रोसेस है दिमाग के लिए। तो क्योंकि आप दिमाग नहीं लगाएंगे, टाइम नहीं लगाएंगे, आप तो कंडीशन आपकी गलती नहीं है, आपका दिमाग कंडीशनड है कि उसने टाइम नहीं लगाना। बट अब आपको पता है कि अगर हमसे गलती हो सकती है तो हमें वो गलती नहीं करनी है। यहां से हम नेक्स्ट फिनोमिनन की तरफ आ जाते हैं जिसे हम बोलते हैं sunk cost fallacy. अब इसका मतलब क्या है, अब मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूं, जरा अपने लिए सोचिए। आप अपने घर से कहीं 200-300 किलोमीटर दूर जा रहे हैं, अब रास्ते में आपको भूख लगती है, आप गाड़ी चला रहे हैं। अब आप गाड़ी चला रहे हैं, आपको भूख लगती है तो आप एक टेक अवे रेस्टोरेंट पर रुक जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल आप मैकडोनल्ड्स पर रुक जाते हैं। अब वहां पे आप अपना फेवरेट बर्गर ऑर्डर करते हैं। आप बोलते हैं भाई मील बना दो, आप फ्रेंच फ्राइज भी डाल दो, कोक भी डाल दो बड़ी वाली, और आपको मील बना के वहां पे मिल जाती है। अपनी मील उठाते हैं आप, गाड़ी में रखते हैं, गाड़ी चला रहे होते हैं। अब जब गाड़ी चला रहे होते हैं आप कोक उठाते हैं, कोक पीते हैं, आपको लगता है इसमें तो फिज ही नहीं है, ये तो ऐसा लग रहा है जैसे सिर्फ पानी है, पानी में चीनी मिली हुई है, बस दैट्स इट। आपको कोक का फ्लेवर नहीं आ रहा, ठीक है। उसके बाद आप फ्रेंच फ्राइज पे हाथ डालते हो, आपको लगता है यार ये तो सीले हुए हैं, ये तो क्रिस्पी है ही नहीं बिल्कुल भी, तो आपको लगता है चलो ये भी सीले हुए हैं, बर्गर तो ठीक होगा। आप बर्गर उठाते हैं, अब जब आप बर्गर उठाते हैं आपको लगता है यार ऐसा लग रहा है जैसे ये रखा हुआ है, तो आपको उतना मज़ा नहीं आता, उतना टेस्ट नहीं आता, उतना क्रिस्पीनेस नहीं आता। अब आप क्या करेंगे? मेरा सवाल है आपसे, आप क्या करेंगे? आपने पाँच सौ रुपये दिए हुए हैं, पीने को पी सकते हैं, कोक चल जाएगा, फ्रेंच फ्राइज भी खा सकते हैं, बस क्रिस्पी नहीं है, और आपने बर्गर लिया हुआ है, इतना बढ़िया नहीं लग रहा, बट आप फिर भी खा सकते हैं। आप क्या करेंगे? ज़्यादातर लोग उसे फेंकेंगे नहीं, they will not throw that food away. वो कहेंगे भैया पाँच सौ रुपये दिए हैं, खाएंगे तो यही। और लोग क्योंकि खाते हैं उन्हें ऐसा लगता है भैया अब तो पैसे चले गए हैं ना, पैसा तो डूब चुका है, अब क्या करें, अब इसे फेंकना नहीं है, वी विल यूटिलाइज इट। एक और एग्जांपल मान लीजिए, आप एक मूवी थिएटर में जाते हैं, आपकी वो फेवरेट मूवी नहीं है, आप अंदर बैठ गए, अपनी फैमिली के साथ बैठे हुए हैं, आपने सबकी टिकट्स दी हुई थी, अब मूवी देखते हो आप कहते हैं यार ये क्या घटिया मूवी है, ना कोई स्टोरी है, ना मजा आ रहा है, बिल्कुल बोरिंग। आप क्या करोगे? उठ के आ जाओगे बीच में से? आप कहोगे सर नहीं आएंगे। क्यों नहीं आएंगे? क्योंकि आपके दिमाग को ऐसा सिग्नल मिला हुआ है भैया पैसे खर्च करे हुए हैं, आपका दिमाग बोल रहा है भैया पैसे खर्च करे हुए हैं, तो तीन घंटे चाहे भैया एसी की हवा लेके आए बट हम बैठेंगे यहीं पे, उसके बाद चाहे दो गालियां दें क्या बेकार मूवी थी, बट फिर भी आप बीच में से उठ के नहीं आओगे। पैसा डूब गया बट फिर भी आप लोग लगे पड़े रहते हो। एंड यही होता है share market में, हम shares खरीद लेते हैं ऐसी कंपनीज के जिसमें हमें नुकसान हो रहा होता है, लॉस हो रहा होता है, बट लॉस हो रहा है तो फिर हम और सहते हैं। क्यों सहते हैं? मैं इसका एग्जाम्पल और दे देता हूं आपको, आपको समझ आ जाएगा। आपका लॉस हो रहा है, जिन shares में आपको profit होता है ना, आप उसके लिए रुकते नहीं हो। You don't wait for profit. Profit हुआ, profit बुक किया, बेच दिया, अरे यार अब ये नीचे आ गया तो चलो जी सौ रुपए का खरीदा था शेयर, ये हो गया एक सौ बीस का profit हो गया, हम यहाँ पे profit बुक कर देते हैं क्योंकि ये दोबारा से यार अगर एक सौ दस पे आ गया तो नुकसान हो जाएगा हमारा, तो यहाँ पे तो profit बुक कर दिया। बट जब वहां पे लॉस हो रहा होता है हम लॉस के लिए वेट करते हैं, क्योंकि भैया पैसा तो लग चुका है ना, तो आप वेट करते हो एंड आप बीच में कोई एक्शन नहीं लेते। जैसे मूवी में बीच में नहीं निकले तो शेयर में भी जब तक वो बढ़ेगा नहीं तब तक पड़ा हुआ है, जब profit हो रहा था तब तो आपने ऐसा नहीं सोचा। एंड ये जो Human Psychology है आप अगेन अपने लिए रिवर्स तरीके से यूज कर रहे हो, but if you can understand it, आप इसे अपने फेवर में भी यूज कर सकते हैं। Third phenomenon is loss aversion. अब लॉस एवर्जन का मतलब क्या होता है? देखो, हम ह्यूमन बींग्स चाहे कुछ हो जाए, हम लॉस बर्दाश्त नहीं कर सकते। लॉस में हमें पेन होता है जी, और हमें profit में प्लेजर होता है। profit होती है तो हमें खुशी होती है, भैया profit हुआ है हमें। बट मैं आपको बता दूं, profit होने पे आपको अगर एक गुना खुशी होती है, वन एक्स खुशी होती है, तो लॉस होने पे आपको उसका तीन गुना पेन होता है। होता है नहीं होता, नीचे कमेंट में बता सकते हो। डेफिनेटली होता है। जब लॉस होता है ना, दिमाग को बहुत बुरा लगता है कि भैया मेरा लॉस हो गया। अब इस लॉस को प्रोटेक्ट करने के लिए लोग क्या करते हैं, लेट मी टेल यू, लोग क्या करते हैं, मान लो अगेन एक शेयर खरीदा सौ रुपए के प्राइस पे, अब वो घट गया, वो हो गया नाइन्टी फाइव का, चलो लॉस हो रहा है। अब इसकी कितनी भी क्वांटिटी खरीद रखी है, मान लो एक हज़ार क्वांटिटी खरीद रखी है, तो अब यहाँ पे एक लाख रुपए डाला था, वो नाइन्टी फाइव थाउजेंड रुपीज हो गया, लॉस हो गया पाँच हज़ार रुपए का। लोग क्या कहेंगे, लोग दिमाग में सोचते हैं यार पाँच हज़ार का लॉस हो गया, लॉस को तो प्रिवेंट करना है, तो एक काम करते हैं, पैसा और पड़ा हुआ है नाइन्टी फाइव थाउजेंड में अगेन एक हज़ार शेयर खरीद लेते हैं। सो जो हमारी एवरेज है वो बढ़ जाएगी। इसका मतलब है कि सौ रुपये की एवरेज नहीं रहेगी, जो भी आ जाएगी आपकी नाइन्टी सेवन पॉइंट फाइव की, जो भी आपकी एवरेज आ जाएगी, तो एवरेज आउट हो जाएगा। इसका मतलब ये है कि अगर शेयर अब नाइन्टी एट तक भी पहुंच गया तो भी हमारा profit हो जाएगा। अब नहीं हुआ, मान लेते हैं यहां से नब्बे पे चला गया शेयर, तो अगर थोड़े बहुत और पैसे पड़े हुए हैं तो फिर भी हमने और खरीद लिया कि अब हमारी एवरेज आउट हो जाए, हमारी नाइन्टी फाइव के आसपास या नाइन्टी सिक्स पे आ जाए हमारा, तो अगर वो नाइन्टी सिक्स, नाइन्टी सेवन पे भी चला जाएगा तो मैं लॉस बुक नहीं करूंगा, मैं profit बुक करके निकलूंगा। आपको जिस शेयर में लॉस हो रहा था उसमें आप लगातार पैसे लगाते चले गए, लगातार पैसे लगाते चले गए, और जिसमें profit होता उसमें नहीं करते। अरे सौ पे खरीदा था, एक सौ बीस का हो गया, अब थोड़ी खरीदूंगा यार, अब तो काफी बढ़ चुका है। बट जब वो डूब रहा था तो लगातार पैसा लगता जा रहा है। इसे बोलते हैं लॉस एवर्जन। आप इसे ना सिर्फ share market में, इन फिनोमिनन्स को आप अपनी डेली लाइफ में भी देख सकते हो, यू डू इट। बट अब अगर आपको ह्यूमन साइकोलॉजिकल प्रिंसिपल समझ आ चुके हैं तो शायद अब आप आगे अपना लॉस बुक ना करो। आप Human Psychology के बारे में और ज़्यादा सीखना चाहते हो, वेल, मैंने अपनी पढ़ाई इसी के ऊपर करी हुई है, so I can teach you more about it. If you want to learn, नीचे कमेंट जरूर कीजिएगा कि you want to learn more about human psychology. Video अच्छी लगी जल्दी से लाइक कर दीजिए, शेयर जरूर कीजिएगा जिससे और लोगों तक भी ये कमाल की इन्फॉर्मेशन पहुंचे। फाइनली वीडियो को फेसबुक पे देखना है फॉलो कीजिए, यूट्यूब पे देखना है सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन पे क्लिक कर सकते हैं। I will see you in the next video. Till the time you go self made.